84 से 90 डेज brahmacharya के बाद हमारे शरीर में एक खास शक्ति का विकास होने लगता है, जिसे हम कहते हैं ओजस। हमारे ऋषि मुनि कहते हैं इस आध्यात्मिक ऊर्जा में कई सारी चमत्कारिक शक्तियां छिपी हुई हैं। स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं कि यही ओजस एक इंसान को बाकियों से खास बनाता है। यहां तक कि इसमें इतने गुण हैं कि अगर वो ओजस को बचाकर रख पाया तो वो पुरुषों का नेता तक बन सकता है। और जानते हैं इसके बाद क्या होगा? बहुत ही कम शब्दों में आप लोगों पर गहरी छाप छोड़ जाएंगे। इसके पीछे कई सारे कारण हैं, लेकिन एक बड़ा कारण यह भी है कि वो इंसान चालाकी से बात करना सीख जाता है। थोड़ी सी बातचीत होगी और लोग समझ जाएंगे ये बाकियों से अलग है, इसमें कुछ ना कुछ खास बात है। और brahmacharya से आपके कम्युनिकेशन स्किल्स पे बहुत गहरा असर होता है। अगर आप हमारे 2-3 साल पहले की वीडियोस देखें और अभी की अगर आप देखें तो आपको जमीन आसमान का अंतर देखने को मिलेगा बातचीत के तरीके में। इस वीडियो में हम आपको वही सारे फायदे बताएंगे जिनको हमने खुद एक्सपीरियंस किया हुआ है। हमारे शब्द एनर्जी का एक दूसरा रूप है, हमारे माइंड का वो एक पार्ट है। जब हम कुछ कहते हैं तो अपने दिमाग से एनर्जी को हम ट्रांसफर करते हैं दूसरे के दिमाग में। इसको समझदारी के साथ हमें खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए अगर हम ऐसा करते हैं तो 90% जो भी हमारी समस्याएं हैं जिंदगी की वो सॉल्व हो जाएगी। पहला फायदा जो आपको देखने को मिलेगा कि आप पहले जैसा रिएक्ट नहीं कर देते हैं तुरंत, यानी आप अपना समय लेते हैं। आपने ख्याल किया, दो लोगों में बहस होती है, जब घर चले जाते हैं रात में, उसके बाद सोच रहे होते हैं इसके बारे में, तो एकदम से क्लिक कर जाता है कुछ, यार ये बात उसको कहनी चाहिए थी, ये जवाब उसको देना चाहिए था। कहने का मतलब यह है कि आप अपना सबसे अच्छा जवाब कैसे दे सकते हैं जब आप शांत होते हैं, जब आप इंतजार करते हैं, खुद को समय देते हैं। यहां पर दो चीजें आ जाती हैं। अगर आप बिना बोले जवाब दे सकें तो इससे बढ़िया जवाब तो हो ही नहीं सकता, और अगर लगे कि जवाब देना ही है तो थोड़ा सा इंतजार करें, 2-3 सेकंड एक्स्ट्रा अपने आप को दें। सामने वाला देखकर ही समझ जाएगा कि कोई बहुत ही तगड़ा जवाब देने वाला है ये। दूसरा बेनिफिट, आपकी बातों में क्लैरिटी होगी, कॉन्फिडेंस नजर आएगा, निडरता होगी, यानी आप जैसे भीतर हैं वो आपकी बातों से समझ में आने लगता है, और यही चीज आपको बाकियों से अलग बना देगी। कम शब्दों में आपका काम हो जाएगा, लोग आपको और भी ज्यादा सुनना चाहेंगे। तीसरा बेनिफिट, एक टाइम ऐसा भी आएगा जब सामने वाला जो मुंह खोलेगा ना, कुछ भी कहेगा वो, आप समझ जाओगे कि उसका इंटेंशन क्या है, वो आपसे क्या चाहता है। अगर सामने वाला झूठ बोल रहा है या आपके लिए कुछ खराब सोच रहा है या कुछ खराब करने वाला है, एकदम से क्लिक करेगा, आपको समझ में आ जाएगा कि कुछ गड़बड़ है। अगला बेनिफिट जो बहुत ही ज्यादा खास है, किसी की तारीफ और किसी की बुराई में आप एक जैसे रहते हैं, बिल्कुल एक एडवांस्ड योगी की तरह। कोई आपको जल्दी गुस्सा नहीं दिला पाएगा या आपको कोई दुखी नहीं कर पाएगा। दोस्तों, अब जो फायदा बताने वाला हूं ये सोशल लाइफ में आपको बहुत काम आएगा, लोगों से आपको बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट मिलेगी। एक छोटा बच्चा हो या कोई बहुत बड़ा हो आपसे, आप सबको आप शब्द का इस्तेमाल करके बुलाते हैं, सबसे प्यार से बात करते हैं। ऐसा नहीं कि कोई अमीर है तो उससे अच्छे से बात कर रहे हैं या कोई थोड़ा उससे कम है तो उससे अच्छे से बात नहीं कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि एक लड़का है, कोई लड़की आती है तो उससे बड़े प्यार से बात करता है, लड़की चली जाती है तो अपने दोस्तों से फिर अपशब्द का प्रयोग करके बात करता है। तो हर किसी को आप इक्वली ट्रीट करेंगे, इसलिए हर इंसान से आपको रिस्पेक्ट मिलता है क्योंकि आप बदलते नहीं हैं। और लास्ट फायदा बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है, लेकिन इसको थोड़ा सा समझ जाएंगे अगर तो देखिएगा बड़े-बड़े चमत्कार होंगे। अपनी बातों से आप किसी को इंप्रेस नहीं करना चाहते, किसी को प्रभावित नहीं करना चाहते, आप किसी को भी चेज नहीं कर रहे हैं। आप चेज करना बंद कर देते हैं तो सामने वाला इंसान आपको चेज करता है। होता यह है कि सामने वाले लोग ये देख लेते हैं कि ये इंसान किसी को भी इंप्रेस नहीं करना चाहता, किसी को भी चेज नहीं करता है, भागता नहीं किसी के पीछे। इसका मतलब यह है कि इसकी जिंदगी में कमी नहीं है, शायद इसके पास बहुत ऑप्शंस हैं। ये जो शायद है, ये जो पॉसिबिलिटी है कि आपके पास बहुत ऑप्शंस हैं, अगर आप एक लड़के हैं तो आपके पास बहुत ऑप्शंस हैं लड़कियों की, यही चीज आपको बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बना देती है। सीधी बात है, अगर एक लड़का हर वक्त लड़की को अटेंशन दे रहा है, सुबह में गुड मॉर्निंग, सोते हुए गुड नाइट, ब्यूटीफुल, क्यूट, हर एक पिक में, शुरुआत में लगता है हाँ सही जा रहा है सब कुछ, रिप्लाई मिल रहा है सामने से, लेकिन बाद में लड़की ये सेंस कर लेती है, उसको समझ में आ जाता है कि ये लड़का हर वक्त मेरे से बात कर रहा है, क्या इसके पास और लोग नहीं है बात करने को? लगता है इसके पास कमी है, लड़कियों की कमी है। कमी है इसका मतलब शायद इसमें वो बात नहीं होगी, और वो धीरे-धीरे करके कनेक्शन कट कर लेती है। जब आप brahmacharya का पालन करते हैं तो दुनिया का ध्यान आप पर जाता है, लेकिन बस एक ही शर्त है, आपको अपने पर ध्यान देना पड़ेगा। 2023 के brahmacharya challenge में आपका स्वागत है दोस्त। इस मिशन में हम सब कोई साथ में हैं। हर दिन का brahmacharya अपडेट आपको मिलता रहेगा हमारे telegram चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप Illuminati Show लिखकर सर्च भी करेंगे वहां पर तो आपको मिल जाएगा। आइए साथ मिलकर हम और आप brahmacharya का पालन करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।